फीफा World Cup के बाद Bharat में कितने सारे मेसी फैंस ने दुनिया भर के सोशल मीडिया पोस्ट लिख दिए, लेकिन अपने Bharat के अंदर होने वाले Hockey World Cup के बारे में ज्यादातर लोगों को पता ही नहीं है। News भी इसको कवर नहीं कर रहा है। दिल्ली में गाड़ियों के अंदर बेसबॉल के बैट और Hockey स्टिक खूब भर भर के मिलेगी, लेकिन ना इनका प्रयोग खेलने में होता है और ना ही ये लोग इस तरह के मैच देखने जाते हैं। अरे इस बार तो हमारी Hockey की टीम Olympic में 41 ईयर्स के बाद मेडल लेके आई है, लेकिन उसके बावजूद भी Hockey World Cup पे कोई बात नहीं है। एक टाइम पर जब Bharat में Hockey का गोल्डन पीरियड चलता था, जब पूरी दुनिया में हम Hockey को डोमिनेट करते थे, वहां से लेकर Hockey की ये दुर्दशा कैसे हुई? इसके पीछे पावर, पॉलिटिक्स और बड़े गंदे लेवल का मिसमैनेजमेंट जिम्मेदार है और यही कहानी मुझे इस वीडियो में आपको सुनानी है। शुरुआत कर लेते हैं Hockey के गोल्डन पीरियड्स, और यहां पर मैं Olympics की बात करूंगा क्योंकि उसको एक तरह से पिनेकल ऑफ Sports माना जाता है पूरी दुनिया में। तो 1908 में Olympics में Hockey का इंट्रोडक्शन हुआ और 1920s में भी Hockey यहां खेली गई, लेकिन इन दोनों में Bharat की तरफ से कोई नहीं भेजा गया। फाइनली 1925 में Indian Hockey फेडरेशन स्टैब्लिश हुई और 1927 में इंटरनेशनल Hockey फेडरेशन, जिसे एफ I H कहा जाता है, वो बनाई गई। और 1928 में पहली बार ब्रिटिश इंडियन टीम को Hockey खेलने Olympics में भेजा गया। ये वाले Olympics एम्स्टर्डम में हो रहे थे और तब बॉम्बे पोर्ट से जब Bharat की टीम निकली, तीन लोग इन्हें सी ऑफ करने गए थे, लेकिन जब वो वापस आए तो भैया नेशनल हीरो बन चुके थे, क्योंकि उस समय हमारी टीम ने गोल्ड मेडल जीता था। फिर तो हमने ऐसा ग्लोबल डोमिनेंस चलाया कि 1928 से 1956 के बीच 28 सालों में जो 6 Olympics हुए उसमें हमने हर बार गोल्ड मेडल जीता। अपनी टीम इस Game में इतना खतरनाक हो चुकी थी कि टोटल 25 मैचेस जो हमने खेले उसमें 178 गोल्स मारे और हमारे ऊपर सिर्फ 7 गोल्स पड़े। ऐसा डोमिनेंट रिकॉर्ड बनाया जो आज तक कोई दूसरी टीम ब्रीच नहीं कर पाई। इनफैक्ट 1928 से 36 के बीच में जो 3 Olympics हुए थे उसमें तो पूरी दुनिया ने मेजर ध्यानचंद जी का जादू भी देख लिया। कहते थे इनकी Hockey स्टिक से गेंद चिपक जाती है, लगता है इन्होंने अंदर कोई मैग्नेट फिट कर रखा है। ये 36 वाले Olympics का फाइनल तो बर्लिन में हुआ था, जहां पर जर्मनी के अगेंस्ट खेलते हुए हमने उनके देश में ही उनको धूल चटा दी। अब 47 से पहले तो हम ब्रिटिश india की तरह खेलते थे, लेकिन 48 के बाद जब हम पहली बार इंडिपेंडेंट नेशन की तरह गए तो देखो संयोग कि वो Game ब्रिटेन में ही हो रहे थे और वहां पर हमने फाइनल में उन्हें 4-0 से हराया था। लेकिन 56 के बाद मामला ना थोड़ा सा डगमगाने लगा और इस सेक्शन को मैं कहूंगा लास्ट फ्यू गुड ईयर्स, क्योंकि 1960 में हम फाइनल मैच में पाकिस्तान से हार गए और पहली बार ऐसा हुआ जब हम गोल्ड की जगह सिल्वर मेडल ही ला पाए। लेकिन 64 में फिर से हमने पाकिस्तान को हरा दिया और गोल्ड जीत गए। लेकिन 1968 में हम सेमीफाइनल में हार गए और हमें बस ब्रॉन्ज से ही संतोष करना पड़ा। और 72 में भी एग्जैक्टली यही हुआ। और 72 के बाद Bharat में Hockey का डार्केस्ट पीरियड शुरू हो गया। इसकी पॉलिटिक्स आगे एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन अभी के लिए इतना जान लो कि 76 से पहले ना Hockey घास पर खेली जाती थी, लेकिन 76 वाले Olympics में ये पहली बार एस्ट्रोटर्फ पर खेली गई, जिसके लिए ना हमारे पास कोई प्रैक्टिस थी और ना ही अपने यहाँ इतने एस्ट्रोटर्फ बने हुए थे।
तो वो Olympic हम हार गए। इसका नेक्स्ट Olympic 1980s में जो हुआ, ये इस डार्केस्ट पीरियड का एक एक्सेप्शन है, क्योंकि ये Olympics ना उस टाइम सोवियत यूनियन में हो रहे थे। और अगर आपको याद हो अफगानिस्तान वाले वीडियो से, यूएसएसआर वर्सेस यूएस चल रहा था अफगानिस्तान के अंदर, जिसकी वजह से कई सारी वेस्टर्न कंट्रीज जो Hockey बहुत अच्छा खेलती थी उन्होंने इस Game में पार्टिसिपेट नहीं करा और हम यहां पर गोल्ड मेडल जीत गए। लेकिन आगे आप देखेंगे डार्केस्ट पीरियड कैसे चलता रहा, क्योंकि इस पूरे पीरियड में Hockey का सिर्फ हमने Downfall ही देखा है। 1980s के बाद कोई मेडल लाना तो छोड़ दो यार, 2007 में जब इंटरनेशनल रैंकिंग्स निकली Hockey की तो हमारा 12वां नंबर था। यह हमारी सबसे बुरी परफॉर्मेंस थी। और इसके जस्ट अगले ही साल 2008 के Olympics में तो हम क्वालिफाई तक नहीं कर पाए थे। 2012 में हमने क्वालिफाई तो कर लिया, लेकिन यहां पर हमने एक भी मैच नहीं जीता और इस Olympics के पूरे सेशन में हमारी लास्ट रैंक आई। 2016 में भी हम क्वार्टर फाइनल से बाहर हो गए और फाइनली 2020 में हमने जब जर्मनी को 5-4 से हराया तो 41 इयर्स के बाद हम एक मेडल जीत पाए। तो भाई एक तरह से 1972 के बाद Indian Hockey ने अपना डार्केस्ट पीरियड देखा है, सबसे गंदी पॉलिटिक्स देखी है, सबसे ज्यादा मिसमैनेजमेंट देखा है और अपनी पॉपुलैरिटी को कंप्लीटली लूज कर दिया। मगर ये सब कैसे कैसे हो रहा था, अब इसकी कहानी आपको बताता हूं। देखो 1976 में जब एस्ट्रोटर्फ इंट्रोड्यूस करे गए थे, उस समय तक हमारा Hockey में एक तरह से दबदबा रह चुका था। तो हमारी फेडरेशन चाहती तो इंटरनेशनल लेवल पर इसके अगेंस्ट आवाज उठा सकती थी, मगर इस पर आवाज भी नहीं उठाई गई। और हम घास में खेलने वाले लोग थे, तो हमें एस्ट्रोटर्फ की ना आदत थी और हमारी फेडरेशन ने ना ही इस देश में इतने सारे एस्ट्रोटर्फ बनाए। तो जब हमारी प्रैक्टिस ही नहीं हो रही थी तो हम मैच तो क्या ही जीतते। अब घास की पिचेस और एस्ट्रोटर्फ में एक बड़ा डिफरेंस ये होता है कि घास पे मैच होता है तो लोगों की स्किल काम आती है, तभी हमारे Hockey के जादूगरों ने हमें इतने सारे मेडल जिताए थे। लेकिन एस्ट्रोटर्फ में रॉ पावर का इस्तेमाल होता है और इसीलिए कई सारे यूरोपियन कंट्रीज और इवन ऑस्ट्रेलिया एस्ट्रोटर्फ पर खेलने के मास्टर बनते चले गए और धीरे-धीरे उन्होंने ही लगभग सारे मेडल्स जीतने शुरू कर दिए। और एक एस्ट्रोटर्फ पिच बनाने में 8 करोड़ रुपए लगते हैं, इसलिए Bharat के अंदर इतना इंफ्रास्ट्रक्चर ही डेवलप नहीं हो पाया कि प्लेयर्स उस पर खेल के 4 साल प्रैक्टिस करें और फिर जाकर Olympics में मेडल ला पाएं। और वहीं दूसरी तरफ हॉलैंड, जर्मनी और ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों में हंड्रेड्स ऑफ एस्ट्रोटर्फ, और इसीलिए आप 1980s के बाद से देखोगे तो यूरोपियन कंट्रीज और ऑस्ट्रेलिया ने इस Game को पूरी तरह से डोमिनेट किया है। लेकिन Bharat में Hockey के Downfall के पीछे एस्ट्रोटर्फ अकेला रीजन बिल्कुल नहीं था। Bharat में जिस तरह से Hockey मैनेज की जा रही थी उसमें पॉलिटिक्स खेली जाने लगी। 72 में जब हम ब्रॉन्ज मेडल लेके आए, उसके next year Indian hockey federation के जो प्रेसिडेंट थे अश्विनी कुमार, उन्होंने रिजाइन कर दिया और इसके बाद Indian Hockey मैनेजमेंट में कंप्लीट केओस शुरू हो गया। तो नॉर्थ से ही पीएन साहनी, जो इनके काफी करीबी बताए जाते हैं, उन्होंने अपनी दावेदारी पेश करी प्रेसिडेंट बनने के लिए। लेकिन तभी साउथ से एम ए एम रामास्वामी जी, जो कि एक मिलेनियर थे, बिजनेसमैन थे, उन्होंने भी अपनी दावेदारी पेश कर दी और जब इलेक्शन हुए तो मामला एक वोट पे अटक गया। ये वोट था भोपाल Hockey एसोसिएशन की तरफ से आने वाला। अब इस इलेक्शन के तीन दिन पहले भोपाल Hockey एसोसिएशन को जो रिप्रेजेंट करते हैं मशकूर हसन जी, वो गायब हो गए, अंडरग्राउंड हो गए, किसी को मिल ही नहीं रहे। तो पीएन सानी जी की तरफ वाले लोगों ने कहा कि यहाँ के जो वाइस प्रेसिडेंट हैं मिस्टर नागू, इनको भोपाल की तरफ से रिप्रेजेंटेटिव बनाकर इस वोट में ले जाया जाएगा। लेकिन जिस दिन वोटिंग थी उस दिन नागू जी भी पहुंच गए और हसन साहब भी पहुंच गए। अब ये दोनों लोग पहुंचे तो हसन साहब ने कहा कि मैं रिप्रेजेंट करूंगा भोपाल को, और इनका वोट गया एम ए एम रामास्वामी जी की तरफ। और उसके बाद बड़ा बवाल हुआ कि ये इलेक्शन फिक्स है, रिग्ड है, ये है वो है, लेकिन एंड में एम ए एम रामास्वामी जी ने इलेक्शन जीत लिया और वो Indian Hockey फेडरेशन के प्रेसिडेंट बन गए। और ये बात थी 1974 दिसंबर की। अच्छा, 1973 में जब अश्विनी कुमार जी चले गए थे, उसके बाद 1974 दिसंबर तक Indian Hockey फेडरेशन को जब कोई रिप्रेजेंट ही नहीं कर रहा था, तो इंडियन Olympics एसोसिएशन ने इसे रिप्रेजेंट करना शुरू कर दिया। अच्छा, 75 में Hockey का World Cup आने वाला था, तो पंजाब की सरकार ने कहा कि हम पूरा पैसा देंगे, हमारे ही ज्यादातर प्लेयर्स टीम में खेलते हैं, तो आप हमारे यहाँ आकर प्रैक्टिस करो ताकि 75 का World Cup अच्छे से हो सके। जब 74 में M A M Ramaswamy ji Indian hockey federation के प्रेसिडेंट बने, उसके बाद ये होने लगा कि अब जब टीम भेजी जाएगी तो वो Indian Hockey फेडरेशन भेजेगी या इंडियन Olympics एसोसिएशन। इस चक्कर में हमारी टीम को बाहर जाने के लिए अप्रूवल में डिले होने लगा। एंड में जाकर हमारे प्लेयर्स को एक लेटर लिखना पड़ा प्राइम मिनिस्टर को। उन्होंने कहा कि देखो, अगर इस अप्रूवल में और ज्यादा डिले किया गया तो हम Hockey खेलना ही छोड़ देंगे। फाइनली 1975 में Hockey की टीम World Cup के लिए भेजी गई। अब वो कहते हैं ना, last but not the least, बिल्कुल एग्जैक्टली यही हुआ, क्योंकि 1975 में हमारी टीम ने ये World Cup जीत लिया। सोच के देखो, 83 का क्रिकेट World Cup अभी तक हुआ नहीं है। This was a big deal. पूरे देश में एकदम जश्न का माहौल था। लेकिन हमारे Hockey फेडरेशन की दिक्कतें अभी थमी नहीं थी, क्योंकि यहां तो भैया पॉलिटिक्स पे पॉलिटिक्स चले जा रही थी। क्योंकि इसके बाद Indian Hockey फेडरेशन और इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के बीच में एक अलग पावर टसल शुरू हो गया। ये दोनों एक दूसरे को कोर्ट में खींच के ले गए। इसमें इंटरनेशनल Hockey फेडरेशन भी इन्वॉल्व हो गई। इंटरनेशनल Hockey फेडरेशन के जो प्रेसिडेंट थे रेने फ्रैंक, वो एम ए एम रामास्वामी को सपोर्ट करते हैं। उन्होंने इंटरनेशनल ओलंपिक एसोसिएशन को लेटर लिख दिया ये कहते हुए कि इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन ना Indian Hockey फेडरेशन को काम नहीं करने दे रही है। उस लेटर में उन्होंने नॉर्थ वर्सेस साउथ की पॉलिटिक्स भी छेड़ दी और ये बात जब news में पब्लिश हो गई तो मामला और डर्टी हो गया। ये कहा जाता था इंटरनेशनल Hockey फेडरेशन के Rene Frank Indian hockey federation के एम ए एम रामास्वामी को सपोर्ट कर रहे हैं। अब आपको याद होगा 76 में एस्ट्रो टर्फ इंट्रोड्यूस हुई थी और मैंने कहा था ना Indian Hockey फेडरेशन ने इस पर कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं डाला था। यह कहा जाता है कि because Rene Frank M A M Ramaswamy को इतना सपोर्ट कर रहे थे, एम ए एम रामास्वामी या Indian Hockey फेडरेशन ने इस बात पर कोई ऑब्जेक्शन इसीलिए नहीं उठाया। और इसके बाद से हम बस Indian Hockey का Downfall ही देखते आ रहे हैं। 1993 में Indian Hockey फेडरेशन के प्रेसिडेंट बने केपीएस गिल, लेकिन इसके 15 साल बाद जब 2008 का Olympics हम क्वालिफाई तक नहीं कर पाए तो इन्हें भी स्टेप डाउन करना पड़ा और Indian Hockey फेडरेशन को सस्पेंड कर दिया गया। 2009 में Hockey india नाम की एक नई यूनिट बनी और अब Hockey india ही हर जगह Indian Hockey को रिप्रेजेंट करती है। Hockey के Downfall के साथ ही आप ट्रैक कर सकते हो एक और चीज, वो था क्रिकेट का राइज। 75 में हमने Hockey का World Cup जीता तो था, लेकिन उसके बाद जितनी पॉलिटिक्स की बातें मीडिया में आती चली गई, लोगों का इंटरेस्ट Hockey से हटता चला गया और हम मैच भी ज्यादा नहीं जीत रहे थे। लेकिन 1983 में हमने एक दूसरा World Cup जीता, वो था क्रिकेट World Cup. और अचानक से हर इंसान अब इस Game की तरफ इंटरेस्टेड होने लगा था। क्रिकेट को खेलना भी थोड़ा चीप है, तो गली में भी लड़के एक बैट एक बॉल लेकर खेलना शुरू हो जाते थे, तो इसकी पॉपुलैरिटी बढ़ती चली गई। जो पॉलिटिशियंस थे वो भी इससे एसोसिएटेड होना चाहते थे और जो बड़े-बड़े क्रिकेटर्स थे वो पॉलिटिशियंस बन रहे थे। बीसीसीआई के पास धीरे-धीरे पैसा बढ़ता जा रहा था और हर एक इंसान इस बोर्ड से एसोसिएटेड होना चाहता था। यहां पे भी खूब पॉलिटिक्स चल रही थी, मगर ये संस्था धीरे-धीरे one of the richest cricket body बनती चली गई और Bharat में इस वजह से क्रिकेट की पॉपुलैरिटी ने भी Hockey को ओवरशाइन कर दिया। Hockey को क्या, मोस्टली सारे ही गेम्स को ओवरशाइन कर दिया है आज के टाइम तो। लेकिन 2009 में जब Hockey india बनी उसके बाद से एक होप शुरू हुई थी कि भाई अब हो सकता है Hockey रिसर्जेंस कर जाए। 2013 में Hockey india ने Hockey india लीग भी लॉन्च करी जो बिल्कुल आईपीएल की तरह है और उससे और लोगों में इंटरेस्ट डेवलप होने लगा। और 2014 में ओडिशा ने कुछ इंटरेस्टिंग करा। इन्होंने कलिंगा लैंसर्स नाम से अपनी टीम को Hockey india लीग में भेजा और यहां से ओडिशा का इंटरेस्ट Hockey में बढ़ने लगा। 2018 में जब सहारा ग्रुप ने Indian Hockey टीम की स्पॉन्सरशिप से अपना हाथ पीछे खींच लिया तो ओडिशा के सीएम नवीन पटनायक जी ने कहा कि 150 करोड़ मैं दूंगा, पांच साल के लिए Indian Hockey टीम को मैं स्पॉन्सर करूंगा। 2021 में जब हम 41 इयर्स के बाद मेडल जीत के आए हैं तो इन्होंने कहा है कि अब 10 साल के लिए मैं इस चीज को एक्सटेंड करता हूं। इन्होंने 250 करोड़ रुपए खर्च करके बिरसा मुंडा इंटरनेशनल स्टेडियम भी बनवाया है जिसमें बीस हजार लोगों की कैपेसिटी है, जो कि पूरे Bharat लार्जेस्ट है। ये तकरीबन 16 एस्ट्रोटर्फ भी बनवा रहे हैं भुवनेश्वर के अंदर, जिसमें हमारे जो टीम प्लेयर्स हैं वो अच्छे से प्रैक्टिस कर सकें। और इस साल का World Cup भी ओडिशा में ही खेला जा रहा है। इसीलिए ये World Cup बहुत इंटरेस्टिंग है, क्योंकि ओडिशा में होने वाला ये World Cup सिंपल Game नहीं है, ये एक सिंबल है Indian Hockey के गोल्डन पीरियड के रिसर्जेंस का। नवीन पटनायक जी शायद Hockey में इतना इंटरेस्टेड इसलिए हैं क्योंकि जब वो दून स्कूल में पढ़ते थे तो वो Hockey टीम के गोलकीपर थे। वो तब भी Hockey को डिफेंड कर रहे थे और वो आज भी Hockey को डिफेंड कर रहे हैं। लेकिन यार हम और आप मेसी रोनाल्डो से आगे ही नहीं बढ़ पा रहे हैं, क्रिकेट के अलावा किसी और Game को अप्रिशिएट ही नहीं कर पा रहे हैं। और ये कितनी बड़ी आयरनी की बात है ना कि उस टाइम पर जिनको Hockey का Game मैनेज करना था वो पॉलिटिक्स में उलझे थे और आज एक पॉलिटिशियन इस Game को रिवाइव करने में लगा है। आपको क्या लगता है इस Game का वापस से गोल्डन पीरियड आएगा? क्या उतनी पॉपुलैरिटी रिटर्न करेगी? कमेंट में मुझे जरूर बताना। अगर वीडियो अच्छा लगा तो please hit that like button, subscribe for more such videos.